आपके पेट में ना कोई बात ही नहीं पचती। आप सब कुछ लोगों को बता देते हो, सब आइडियाज़ लोगों को बता देते हो। आपको कोई सीक्रेट बताने का कोई फ़ायदा ही नहीं होता। आपको एक बात बताओ तो पूरे शहर को पता चल जाती है। आप लोगों को भी ये चीज़ें सुनने को मिलती हैं। It means कि आपके भी पेट में कोई बात नहीं पचती। आपको कोई भी बात पता चल जाए ना तो आपको ढिंढोरा पीटने का शौक़ पड़ जाता है और वो आपको ही पता नहीं चलता कि आप अपना ही सीक्रेट जो है वो पूरी दुनिया को बताते चलते जा रहे हो। और लोग क्या करते हैं, आप ही के मुंह से आप ही के सीक्रेट जान के आप ही का फ़ायदा उठा लेते हैं। तो अगर आपके साथ भी ये ऐसी चीज़ें होती हैं तो इस वीडियो को पूरा सुनना, आपको पता चलेगा कि आपके कौन से प्लैनेट जो हैं वो आपका सीक्रेट आप ही के थ्रू रिवील करवा देते हैं और लोग आपका फ़ायदा उठा के साइड में हो जाते हैं। आपके बिजनेस आइडियाज़ भी लोग आप ही के मुंह से सुन के उनको आपसे पहले इम्प्लीमेंट करके फ़ायदा उठा जाते हैं। तो जानते हैं कौन से प्लैनेट रिस्पॉन्सिबल होते हैं। दोस्तों, जब भी आपकी कुंडली में चंद्रमा पीड़ित अवस्था में होता है ना, तो इंसान अपने secrets खुद ही लोगों को बताने शुरू कर देता है। और जब वो अपने सीक्रेट बता देता है तो उसको खुद ही पता नहीं चलता। पहले ये जानते हैं क्यों बताता है। चंद्रमा हमारे इमोशंस का कारक होता है। जब भी ऐसे इंसान ने अपनी कोई भी स्ट्रैटेजी प्लान करनी होती है तो उसको ऐसे लगता है कि कहीं मैं गलत तो नहीं कर रहा, या उसे अगर कॉन्फिडेंस होता है कि अगर मैंने ये बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी प्लान की है तो वो खुद अपनी एप्रिसिएशन लोगों के मुंह से सुनने के लिए लोगों को अपने प्लान्स बताने शुरू कर देता है और एक झूठी तसल्ली गेन करने के लिए कि मैं सही ट्रैक पे हूँ। वो अपने सीक्रेट अपने तक सीमित नहीं रख पाता, ना चाहते हुए भी। लोगों से प्लान के लिए ही अप्रिसिएशन जो है वो लेने के लिए कि हाँ तू बहुत अच्छे ट्रैक पे है, वो कौन करते हैं? जिनका सूरज भी कमज़ोर होता है, यानी दो प्लैनेट, या जिनका सूरज कमज़ोर है वो भी अपने मन की बात जो है वो सबको लोग पहले बता देंगे, कोई प्लान भी करेंगे सबसे पहले लोगों के आगे जो है वो पूरा ढिंडोरा पीट देंगे। जिनका चंद्रमा कमज़ोर है वो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से अपने सारे प्लान लोगों को बता देते हैं। तो इससे होता क्या है कि लोग जो हैं कुछ हद तक कुछ सेल्फिश लोग होते हैं जो बिजनेस आइडियाज़ ऐसे लोगों के मुंह से निकलवा के अपने खुद खुद पहले इम्प्लीमेंट कर लेंगे और जिसने प्लान बनाया है वो मुंह देखता रह जाएगा। और ऐसा बहुत लोगों के साथ होता है। कुछ लोगों की घरेलू गृहस्थी भी ख़राब हो जाती है, ख़राब चंद्रमा वालों की। अपने घर की जो पर्सनल बातें होती हैं, अपने ही घर के जो secrets होते हैं, वही लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। जिन लोगों का शुक्र बहुत स्ट्रॉन्ग अवस्था में होता है, स्पेशली बारहवें घर में अगर पीड़ित अवस्था में, अगर आपका बारहवें घर का शुक्र है और ख़राब अवस्था में है, तो ऐसे लोग अपनी बेडरूम की बातें भी लोगों के साथ शेयर करने के लिए चल पड़ेंगे कि मेरे साथ तो ऐसे ऐसे होता है।
और उन्हीं के बारे में फिर उनके ही घर पे जो है वो खराबियाँ शुरू हो जाती हैं। जिन लोगों का सूरज कमज़ोर अवस्था में है, शनि कमज़ोर अवस्था में है, वो लोग अपने बिजनेस secrets जो हैं वो बड़े आराम से रिवील कर देते हैं। कोई बिजनेस आइडिया होगा वो भी आराम से रिवील कर देते हैं और उसी रिवील कर देने की वजह से वो अपने कारोबार में नुकसान भी खाते हैं। तो अगर आप भी इस आदत से पीड़ित हैं तो अपने सूर्य और चंद्रमा इन दोनों ग्रहों को मजबूत करो। इन दोनों ग्रहों को मजबूत कैसे किया जा सकता है, उसका उपाय क्या है? पहली बात कि इन सब चीज़ों का उपाय जो है अपनी कुंडली के हिसाब से ज़रूर करवाओ, लेकिन एक जनरल उपाय जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगा वो है कि रोज़ सुबह दिन की शुरुआत करते समय कुछ थोड़ा सा मीठा खा के दो घूंट पानी के पी के अपने मुंह को ड्राई रखें और उससे आपका सूर्य मजबूत होगा। और चांदी के ग्लास में पानी, दूध, चाय, कोल्ड ड्रिंक जो भी आपको पीना है लिक्विड, उसको चांदी के ग्लास में इस्तेमाल करें। और तीसरी चीज़ कि रोज़ सुबह उठ के खाली पेट तांबे के बर्तन में पानी पिएं। रात को तांबे के जग में या ग्लास में पानी डाल के रखें, सुबह उठ के उस पानी को ग्रहण करें, सिर्फ खाली पेट एक टाइम, और बाकी सारा दिन आपने चांदी के ग्लास का इस्तेमाल करना है। इससे आपके सूर्य और चंद्रमा को जो है वो मजबूत हो जाएंगे, स्ट्रेंथ मिलेगी और आप इस आदत से धीरे धीरे खुद को भी सुधारना पड़ेगा, फिर जाके आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो इसी तरह की चीज़ों के लिए मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबके प्यार के लिए। धन्यवाद।